हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग excretory system के बारे में इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो आइए देखते हैं excretory system होता क्या है। Excretory system जो है वो एक बेसिक बायोलॉजिकल सिस्टम है that remove excess unnecessary material from the body. जितने भी अननेसेसरी मटेरियल है उसको अपने बॉडी से बाहर निकालता है, हमारे बॉडी से बाहर निकालता है। तो अब इसकी नीड क्या होती है और आपको लगता हो कि ये आता कहाँ से ही है, जितने भी वेस्ट मटेरियल है ये आते कहाँ से है जिसको हम लोग को निकालने के लिए ये सिस्टम की जरूरत होती है। तो जो भी फूड हम लोग लेते हैं वो फूड में कुछ वेस्ट मटेरियल रह जाते हैं जिसको बाहर निकालना बहुत जरूरी है। अगर हम लोग इसको नहीं निकालेंगे तो हम लोग बीमार हो सकते हैं या हम लोग मर भी सकते हैं। तो इसकी जरूरत क्या होती है, need for excretory system. First point इसका है to remove waste material from our body. हमारे बॉडी से वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने के लिए like some salts and nitrogen compounds like urea and uric acid. कुछ सॉल्ट्स, ये वो सॉल्ट नहीं है जो हम लोग खाते हैं। केमिस्ट्री में आपने पढ़ा होगा कि डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सॉल्ट्स होते हैं, वही सॉल्ट्स है। Nitrogen compound like urea and uric acid, ये यूरिया और यूरिक एसिड हमारे बॉडी के लिए हार्मफुल हो सकते हैं पर प्लांट्स के लिए बहुत ज़्यादा यूजफुल होते हैं, इसलिए हम लोग इनका यूज प्लांट्स के ग्रोथ में करते हैं। Now second point, to regulate amount of water in the body. Water के अमाउंट को कंट्रोल करने के लिए भी इसकी जरूरत पड़ती है। जैसे कि आप किसी दिन ज़्यादा पानी पी लेते हो तो आपको बार-बार बाथरूम जाना पड़ता है, बार-बार यूरिन का अर्जेस आने लगती है। तो ये क्या है, कंट्रोल करता है वाटर के अमाउंट को हमारे बॉडी में। तो देखिए, so now it's time to see the organ of excretory system. In organ का नाम क्या है, अब हम लोग ऑर्गन से समझेंगे इनका नाम क्या है। सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट excretory system का जो ऑर्गन है वो है दिस एंड दिस। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, किडनी। ये बीन शेप्ड की होती है, इनको हम लोग किडनी बोलते हैं और बीन शेप्ड की होती है। They are in two in number, they are two in number. Kidney बहुत इंपॉर्टेंट है हमारे बॉडी में, अगर ये खराब हो जाते हैं तो ही मे इवन डाई, हम लोग मर सकते हैं। और इनके देखिए डिफरेंट डिफरेंट हाइट के ये होते हैं, ये इनकी स्ट्रक्चर ऐसे गल डिफॉल्ट से नहीं बनी है, ऐसे होती ही है ऐसी स्ट्रक्चर इसकी। एक की हाइट कुछ है, एक की हाइट कुछ और है। और देखिए ये किडनी से एक आपको ट्यूब लाइक स्ट्रक्चर जो है वो नीचे की तरफ जाता हुआ दिख रहा होगा। इसको हम लोग क्या बोलते हैं, इसको बोलते हैं यूरेटर।
इसको यूरेटर बोलते हैं, जो एक बैग लाइक स्ट्रक्चर से कनेक्टेड होता है, एक बैग लाइक स्ट्रक्चर से। इस बैग लाइक स्ट्रक्चर को हम लोग क्या बोलते हैं, यूरिनरी ब्लैडर बोलते हैं। ये मस्कुलर स्ट्रक्चर होता है, इसको हम लोग आगे देखेंगे। ये क्या करता है, एक्सपेंड और कंस्ट्रक्ट हो सकता है। और ये जो बैग लाइक स्ट्रक्चर है, towards ends of this bag like structure a tube like structure, this is called urethra. इसको क्या बोलते हैं, यूरेथ्रा। क्या बोलते हैं, urethra. This are the main organ of excretory system. ये कुछ मेन ऑर्गन्स थे excretory system के। अब आइए देखते हैं हम लोग इसको कि आखिर में होता कैसे है, इसकी प्रोसेस क्या है। तो जो ब्लड वेसल्स होते हैं, जो ऑक्सीजनेटेड, देखिए आप इसको ध्यान से देखिए, यहाँ पे ये जो आर्टरी और वेन है इसको आप लोग ध्यान से देखिए। जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है वो इसके अंदर जिसके द्वारा ये किडनी में जाता है, इसको क्या बोलते हैं हम लोग, अरोटा आर्टरी बोलते हैं। और किडनी से डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो बाहर जाता है उसको हम लोग वेना कावा बोलते हैं। क्या बोलते हैं, वेना कावा। और देखिए कि काम कैसे करता है। अरोटा आर्टरी जो होता है वो कैपिलरीज में डिवाइड हो जाता है। यहाँ देखिए, यहाँ से आया है और ये किडनी में आने के बाद यहाँ से इस तरह से ऐसे ऐसे करके डिवाइड हो गए हैं। तो ये कैपिलरीज में डिवाइड हो जाते हैं और अंदर जा करके बहुत सारे ब्रांचेस बना लेते हैं, जो कि जिनको हम लोग क्या बोलते हैं, रेनल आर्टरी बोलते हैं। और ये वेन जो है उनको हम लोग रेनल वेन बोलते हैं। इनको हम लोग रेनल वेन और किडनी वेन भी बोल सकते हैं, क्योंकि ये किडनी के अंदर होते हैं इसलिए किडनी वेन भी बोल सकते हैं। और ये रेनल वेन है, रेनल आर्टरी है, इनको हम लोग किडनी आर्टरी भी बोल सकते हैं। तो ये थे हमारे स्ट्रक्चर। अब ये होते कहाँ है एक्चुअली, हमारे बॉडी में कहाँ पे ये सिचुएटेड होते हैं, हम आपको वो दिखाते हैं। तो देखिए, और देखिए, हम्म, ये जो हमारा एक बॉडी है, ये बॉडी आपको दिख रहा होगा, ये हमारा एक बॉडी है। इस बॉडी में ये किडनी है, बोथ ऑफ किडनी दोनों है। यहाँ पे यूर, ये जा रहा है यूरेटर और यहाँ यूरिनरी ब्लैडर है। ये कहाँ पे सिचुएटेड होता है, एब्डोमेन में होता है, क्योंकि देखिए ये आपको लार्ज इंटेस्टाइन दिख रहा होगा और यहाँ स्मॉल इंटेस्टाइन होता है। और इसी लार्ज इंटेस्टाइन, स्मॉल इंटेस्टाइन इसके पीछे एब्डोमेन में होता है और वो भी पीछे की तरफ होता है, आगे नहीं होता है, पीछे की तरफ होता है। कहाँ होता है, पीछे की तरफ होता है। तो अब देखिए इसके किडनी के हम इंटरनल स्ट्रक्चर आपको दिखाते हैं। ये है किडनी, इसकी इंटरनल स्ट्रक्चर।
ये देखिए, ये रेनल आर्टरी है जिसको किडनी आर्टरी भी हम लोग बोलते थे। तो क्या करता है, जो आर्टरी होता है वो क्या करता है, ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है उसको किडनी के अंदर ले जाता है। तो ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो होता है उसके साथ में कुछ वेस्ट मटेरियल भी होते हैं, इसलिए इसको डर्टी ब्लड भी बोलते हैं हम लोग। और ऑक्सीजन जो है वो डिफ्यूज होके वहीं पे रह जाता है और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो वेना कावा के द्वारा किडनी से बाहर चला जाता है। ये वेना कावा के द्वारा होते हुए किडनी से बाहर चला जाता है। तो अब देखिए यहाँ पे इस इंटरनल स्ट्रक्चर में क्या होता है कि यहाँ ये देखिए, ये आपका जो रेनल आर्टरी या किडनी आर्टरी जिसको हम लोग बोलते हैं, यहाँ पे ये आके ब्रांच में डिवाइड हो गया है और इधर से रेनल वेन भी है। यहाँ पे आपको क्या होगा, एक नेफ्रॉन प्रेजेंट होता है, नेफ्रॉन जिसको हम लोग किडनी की यूनिट भी बोलते हैं। ये बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट है किडनी का, नेफ्रॉन। और यहाँ बहुत सारे नेफ्रॉन प्रेजेंट होते हैं किडनी के अंदर। नेफ्रॉन में क्या होता है, जो डर्टी ब्लड जो होता है वो नेफ्रॉन में जाता है और वहां से क्लीन ब्लड जो है वहां से रिटर्न आता है। तो अब जो डर्ट होता है, डर्टी ब्लड होता है, वेस्ट मटेरियल होता है, वो वहीं पे छूट जाता है। तो वहां पे छूट जाता है तो वो बाहर कैसे आता है? तो ये देखिए, आपको यहाँ से नीचे से एक यूरेटर दिख रहा है, यूरेटर। ये यूरेटर भी इसी तरह से रेनल आर्टरी और वेन की तरह से नेफ्रॉन से कनेक्टेड होता है। ये हम एक नेफ्रॉन की बात बता रहे हैं, बहुत सारे नेफ्रॉन इसमें प्रेजेंट होते हैं और ये कनेक्टेड होता है। और इसी जो यूरेटर है इसी के थ्रू जो जितने भी वेस्ट मटेरियल होते हैं वो क्या करता है, यूरेटर के द्वारा बाहर आ जाता है और यूरिनरी ब्लैडर में आकर के जमा हो जाता है। और जब ढेर सारा हो जाता है तो वो फैलता चला जाता है यूरिनरी ब्लैडर और ब्रेन को मैसेज जाता है कि अब ये भर गया है, अब इसको खाली करना चाहिए, तो यूरिन रिलीज करना चाहिए। वो ब्रेन मैसेज देता है कि यूरिन रिलीज कीजिए, तो फिर उससे बाहर निकाल दिया जाता है। तो I hope आपको हमारे ये वीडियो बहुत अच्छा लगा होगा। अगर आपको aptitudeclasses के वीडियो अच्छी लगी हो तो thank you so much for watching. Don't forget to like and subscribe. Thank you so much.